Hello guys, welcome to science workshop, this is Kusum here. Guys, इस वीडियो में हम economic importance of coral and coral reefs के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, मेन मेन पॉइंट्स देखते हैं कि कहाँ कहाँ पे Coral Reefs जो है उनका इंपॉर्टेंस है। ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं कि बायोडाइवर्सिटी, जहाँ पे भी Coral रीफ होगा ना वहाँ पे बायोडाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी, क्योंकि Coral रीफ जो है वो बहुत सारी मैराइन स्पीसीज को हैबिटेट प्रोवाइड करने का काम करती है। ठीक है, सेकंड जो पॉइंट है वो है फिशरीज। बहुत सारी फिशेज जो है वो कहाँ पे रहती है, Coral Reefs में रहती है, क्योंकि फेवरेबल एनवायरनमेंट जो है उन फिशेज को ये Coral Reefs ही प्रोवाइड कराती है और यहीं पे उनको फूड मिलता है अपना। और फिशरीज का जो बिजनेस है वो मतलब पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में बहुत अच्छा खासा चलता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो फिशेज को खाते हैं और इस तरह से जो फिशेज जो है उनका बिजनेस होता है और इकोनॉमिकली जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर देती है Coral Reefs फिशरीज के लिए। ओके, थर्ड जो पॉइंट है वो है टूरिज्म। Coral Reefs, आप ये व्यू देख सकते हैं भाई, ठीक है, क्या है ये, बहुत ही खूबसूरत व्यू आपको देखने को मिलेगा Coral Reefs जहाँ पे होगा। ठीक है, ओसिन में ये हमें देखने को मिलता है। तो इस खूबसूरत व्यू की वजह से क्या होता है, लोग अट्रैक्ट होते हैं और वहाँ पे टूरिज्म को बढ़ावा मिलता है। अगर टूरिज्म को बढ़ावा मिलेगा तो टूरिज्म श्योरली एक किसी भी देश की या फिर किसी भी एरिया की अच्छी खासी इनकम को बढ़ा सकता है। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पे भी हम बोल सकते हैं इकोनॉमिकली ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ओके, इसके अलावा ये कोस्टल एरियाज़ को क्या करती है, प्रोटेक्ट करने का काम करती है। ठीक है, जो भी कोस्टल एरियाज है, ठीक है, वहाँ पे वेव से ये उसको प्रोटेक्ट करती है। ओके, और जो भी स्टॉर्म आएगा उससे ये इसको कोस्टल एरियाज को प्रोटेक्ट कर लेगी। ओके, मेन मेन पॉइंट ये हमने देख लिया कि Coral Reefs का इम्पोर्टेंस कहाँ कहाँ पे है। ठीक है, बायोडाइवर्सिटी ज़्यादा होगी, फिशरीज की बिजनेस में भी हेल्प मिलेगी और फिशेज को हैबिटेट प्रोवाइड होगा, फेवरेबल एनवायरनमेंट मिलेगा, टूरिज्म को भी हेल्प मिले, टूर सॉरी टूरिज्म को भी बढ़ावा मिलेगा। ठीक है, तो आप यहाँ पे इसको थोड़ा सा डिटेल में देख सकते हैं। वैसे इस पूरी स्लाइड में सिर्फ एक इस स्लाइड में Coral रीफ का Economic Importance हमारा कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन फिर भी हमने डिटेल में नोट्स बनाए हैं, उनको भी हम वन बाय वन करके देख लेंगे। लेकिन अगर मोटा मोटी आप देखें तो एक इस स्लाइड में आप पूरा Coral रीफ का जो Economic Importance है वो पढ़ सकते हो। ठीक है, so coral reef ecosystem services, coral reef जो है वो 400 बिलियन जो है डॉलर, 400 बिलियन डॉलर का एक साल में to million of people in economic goods and ecosystem services, इतने का जो डॉलर का इकोनॉमिक गुड्स जो है वो Coral रीफ प्रोवाइड करा देती है लोगों को, और इसके अलावा इकोसिस्टम सर्विसेज देती है वो अलग से। ठीक है, Coral reefs are created by many tiny animals called coral polyps. Coral reef जो है वो किससे मिलके बनी होती है भाई? बहुत सारे एनिमल से मिलके बनी होती हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं? Coral पॉलिप्स बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो coral पॉलिप्स हैं, limestone skeleton build up over time, limestone skeleton बना लेते हैं टाइम के साथ साथ में। जैसे ही ये coral एनिमल्स डेड होंगे, क्योंकि इनका स्केलेटन जो है एक्सोस्केलेटन कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, तो ये टाइम के साथ साथ में जैसे इनका डेथ हो गया, ठीक है, फिर ये लाइमस्टोन बनाने लग जाएँगे। Okay, forming the base of the complex reef. और ये जो लाइमस्टोन स्केलेटन है ये किसी भी Coral रीफ का बेस तैयार कर देगी, ठीक है। Habitat that support the world's highest level of marine biodiversity, जो कि बहुत सारे मैराइन एनिमल्स के लिए हैबिटेट प्रोवाइड कराएगी और वहाँ पे बहुत सारी मैराइन स्पीसीज हमें देखने को मिलेगी। तो हम बोल सकते हैं कि highest level of marine biodiversity जो है वो इन Coral Reefs में देखने को मिलती है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट हम कौन सा ले भाई? नेक्स्ट पॉइंट लेते हैं टूरिज्म का। Okay, tourism and recreation. Coral reefs attract million of tourist every year. एक, अ, हर साल जो है वो Coral रीफ्स जो बहुत सारे टूरिस्ट को क्या करती है, अट्रैक्ट करती है। Bringing important income to coral reef communities. Some countries derive more than half of their gross national product from coral industries. ये क्या बोल रहा है, बहुत सारी ऐसी कंट्रीज है, लाइक ऑस्ट्रेलिया ही हो गया, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में the great barrier reef मिलती है, जिसको हम बोलते हैं कि भाई ये दुनिया की सबसे बड़ी जो है वो Coral रीफ है, ठीक है। तो जो किसी भी देश का ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट है, जिसको हम जीएनपी बोल देते हैं, उसका हाफ परसेंट जो है वो वहाँ से मिल जाता है टूरिज्म से उसको, ठीक है। तो एक तरह से इकोनॉमिकली ये टूरिज्म में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। I hope ये पॉइंट समझ में आ गया होगा कि टूरिज्म के लिए Coral रीफ कैसे इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम देखते हैं food and fishing. Coral reef sustain the fish and shellfish population that provide, uh, protection, sorry, that provide protein for 1 billion people. Uh, reefs are nurseries for many commercially valuable species. देखो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि क्या खाते हैं, फिशेज खाते हैं, और फिशेज से क्या मिलता है, प्रोटीन मिलता है, that's why वो खाते हैं। कुछ लोग टेस्ट के लिए भी खाते होंगे, लेकिन Coral Reefs जो है वो फिशेज को सस्टेन करके रखती है, यानी कि फिशेज के लिए एक फेवरेबल एनवायरनमेंट, अ, प्रोवाइड कराती है। कई फिशेज ऐसी होती है जो Coral रीफ वाले एरिया में ही सर्वाइव कर पाती है, ठीक है। तो ऐसी फिशेज को क्या करती है, एक फेवरेबल एनवायरनमेंट प्रोवाइड कराती है और उन फिशेज को फिशरीज के लिए यूज़ किया जाता है और बहुत सारे बिलियन ऑफ पीपल को क्या होता है कि उनसे बेनिफिट होता है। कुछ लोगों को इससे काम भी मिल जाता है, मतलब, अ, जो, अ, जॉबलेस है उनको भी यहाँ पे एक तरह से एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा medicine. Okay, coral reef species are providing new medical compound and technology to treat serious disease. More than half of all new cancer drug research is focusing on marine organism. बहुत सारे ऐसे मेडिकल कंपाउंड प्रोवाइड कराती है कोरल रीफ और बहुत सारी टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कराती है, और जिन ऐसे कंपाउंड जो कि बहुत सारे डिजीज़ में ट्रीट करने के लिए यूज़ में लिए जा सकते हैं। For example cancer drug research में भी इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो इसके अलावा भी बहुत सारी अस्थमा होगी बीमारी या फिर कुछ और हो गया तो उसमें भी मेडिकल रिसर्च में भी कोरल रीफ्स का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा coastal protection. Coral reef act as natural wave barrier. Wave barrier की तरह काम करती है। Protect coastal communities and beaches from storm damage. और कोस्टल कम्युनिटीज जो है उनको प्रोटेक्ट करती है किससे? स्टॉर्म से, स्टॉर्म डैमेज से प्रोटेक्ट करती है उसको, और एक वेव बैरियर की तरह ये काम करती है। ओके, नेक्स्ट हमारा पॉइंट है coral reefs act as homes and nurseries for 25% of all marine life. पूरी की पूरी जितनी भी मैराइन लाइफ है ना, मतलब जितने भी ऑल ओवर वर्ल्ड में मैराइन एनिमल्स रहते हैं उसमें से 25% कहाँ पे रहते हैं भाई? कोरल रीफ्स में रहते हैं, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि ये 25 ऑफ ऑल मैराइन लाइफ के लिए क्या है? होम है, हैबिटेट प्रोवाइड करती है। वैसे अगर देखें तो पूरे ओशिन का सिर्फ 1% जो है वो कोरल रीफ होता है, लेकिन ये 25%, सॉरी, लेकिन ये 25% ऑफ ऑल मैराइन लाइफ को हैबिटेट प्रोवाइड कराती है। आप यहाँ देख सकते हैं coral reefs provide habitat for two lakh fifty thousand known species including more than four thousand species of fish and seven hundred species of corals. मतलब इतनी सारी स्पीसीज जो है वो उनको हैबिटेट प्रोवाइड कराती है कौन? कोरल रीफ। 2,50,000 तो नॉन है स्पीसीज, साथ ही साथ जो है वो 4,000 स्पीसीज किसकी रहती है यहाँ पे? फिशेज की रहती है, और 700 स्पीसीज जो है वो अदर कोरल्स जो एनिमल है यानी पॉलिप्स जिसको बोलते हैं उनकी स्पीसीज हमें स्पीसीज जो है वो हमें यहाँ पे देखने को मिलती है, ठीक है। Many coral reef species have yet to be discovered. Scientists believe that more than 1 million species are associated with coral reefs. इसके अलावा बहुत सारी ऐसी स्पीसीज भी है जिनको डिस्कवर नहीं किया गया है, जो कि साइंटिस्ट जो है वो अभी डिस्कवर कर रहे हैं, ठीक है। 1 मिलियन स्पीसीज से भी ज़्यादा यहाँ पे कोरल रीफ के साथ में एसोसिएटेड हो सकती हैं, ऐसा माना जाता है। ओके, तो ये मेन मेन पॉइंट्स थे गाइज।
Coral reef जो है आप यहाँ देख सकते हैं, ये Coral रीफ जो है वो हंड्रेड से ज़्यादा कंट्रीज में हमें देखने को मिलती है। इवन इंडिया में भी अगर आप देखोगे तो Coral Reefs मिलती हैं। ओके, डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स में। ओके, तो ये कुछ क्या है, बेनिफिट्स है, इंपॉर्टेंस है इकोनॉमिकली कि Coral रीफ का इकोनॉमिकली क्या क्या बेनिफिट या इम्पोर्टेंट रोल प्ले होता है हमारे इकोसिस्टम में, हमारे वर्ल्ड में। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं थ्योरी में protect the shore line minimising wave impact from storms. ये वही पॉइंट है कि भाई जो वेव्स आती हैं कोस्टल एरियाज पे उनको ये मिनिमाइज करती है, शोर लाइन यानी किनारे वाले एरिया को, ठीक है, स्टॉर्म से ये बचा लेती है उसको। Provide habitat and shelter for hundred species of organism. This also helps ensure fish for commercial fishing. ठीक है, ये बहुत सारी स्पीसीज को क्या करती है, हैबिटेट प्रोवाइड कराती है और साथ ही साथ जो कॉमर्शियली फिशिंग होती है उसके लिए फिशिंग फिशिंग या फिशरीज में भी ये हेल्प करती है। ठीक है, और टूरिस्ट को क्या करती है, अट्रैक्ट करती है, इंपॉर्टेंट होती है टूरिज्म के लिए और जॉब प्रोवाइड करती है, इकोनॉमिक ग्रोथ भी प्रोवाइड करती है किसी भी कंट्री को। Okay, provide food for those who live close the reef. जो उस रीफ के करीब रहते हैं उन लोगों को क्या करती है, फूड को प्रोवाइड करती है, यानी कि मैराइन एनिमल्स हैं उनको तो फूड मिलेगा ही जो कि Coral रीफ प्रोवाइड कर रही है। साथ ही साथ जो उसके आसपास के एनिमल्स हैं, सॉरी उसके साथ आसपास के जो ह्यूमन बीइंग रहते हैं उनको भी ये फूड प्रोवाइड कराती है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। अगर फिशेज की बात करें, फिशेज को मैन खाता है और फिशेज के लिए हेल्प कौन करता है, फेवरेबल एनवायरनमेंट प्रोवाइड कौन कराता है, Coral रीफ प्रोवाइड कराती है। Many potential treatment for illness and disease, बहुत सारे पोटेंशियल ट्रीटमेंट जो है बहुत सारी बीमारियों के लिए ये प्रोवाइड कराती है। मतलब इससे जो भी Coral रीफ से एनिमल मिलते हैं या फिर कंपाउंड मिलते हैं उनसे उससे बीमारी का ट्रीटमेंट तैयार किया जाता है। ठीक है, तो ये मेन मेन पॉइंट्स है गाइस, आप यहाँ देख सकते हैं। रीफ प्रोटेक्ट कोस्ट लाइन्स, ठीक है, कोस्ट लाइन एरिया को रीफ प्रोटेक्ट करती है। प्रोवाइड एसेंशियल हैबिटेट, बहुत सारी स्पीसीज के लिए हैबिटेट प्रोवाइड करती है। Purification of the water, water का प्यूरिफिकेशन करने में भी ये हेल्प करती है। Absorption of carbon dioxide, carbon dioxide को अब्जॉर्ब करने का काम करती है। ठीक है, जिसकी वजह से जो इकोसिस्टम है वहाँ का, ओसीन का, वो बैलेंस बना रहता है। ठीक है, it supports healthy fishing industry, fishing industry के लिए भी बहुत ज़्यादा सपोर्टिंग है ये। It generates billions of dollar for Australia, खासकर अगर ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो बताया मैंने कि वहाँ पे द ग्रेट बैरियर रीफ है जो कि दुनिया की सबसे बड़ी Coral रीफ है, ठीक है। तो श्योरली बहुत ज़्यादा जो डॉलर्स जो है वो ऑस्ट्रेलिया में जनरेट करती है। इसके साथ ही साथ मेडिकल रिसर्च में भी इसका यूज़ बहुत ज़्यादा है, क्योंकि बहुत सारी बीमारियों के लिए दवाइयाँ बनाई जाती हैं कहाँ से, Coral रीफ से, ठीक है। I hope यहाँ तक जो है वो आपको कम्प्लीटली समझ में आ गया होगा। यही पॉइंट्स आगे मैंने क्या कर रखे हैं, थोड़ा एक्सप्लेन कर रखे हैं, और उसको अब वापस से इतना एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी तक तो माइंड में बैठ ही गया होगा, लेकिन फिर भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। Coral reefs form barrier for coastlines, acting as buffer from the waves and storm that come in from the open ocean. मतलब Coral रीफ जो है वो कोस्ट लाइन एरियाज को प्रोटेक्ट करती है, वहाँ पे कोस्ट लाइंस के लिए एज ए बैरियर काम करती है, जो वेव्स आ रही है, जो स्टॉर्म आ रहे हैं उनसे बचाती है कोस्ट लाइन एरिया को। Okay, for many towns and cities, if coral reefs were no longer there, then they could find themselves better and bruised by the incoming elements. और अगर Coral Reefs नहीं होगा तो जो टाउन है, जो सिटीज़ है, वो क्या हो जाएगी, ब्रूस्ड हो जाएगी। और जो आ, किससे ब्रूस्ड हो जाएगी, जो भी इनकमिंग जो भी इनकमिंग एलिमेंट्स हैं उनसे वो टाउन या सिटी जो है वो ब्रूस्ड हो जाएगी। Okay, they provide essential habitat. One of the most well-known feature of coral reef is the incredible diversity of life which it contain. मतलब बहुत सारी स्पीसीज को ये Coral रीफ जो है वो हैबिटेट प्रोवाइड करती है। If the reef was to disappear then so would the homes of over 1500 species of fish, over 100 species of shark and rays, 30 species of whales and dolphins and 6 varieties of sea turtle. ये इतनी सारी स्पीसीज जो है वो डिसअपियर हो जाएंगे अगर Coral रीफ नहीं रही तो, ठीक है। Not to mention the 600 varieties of coral that would be lost. बहुत सारी मतलब 600 प्लस वैरायटी जो है coral की वो अभी तक लोस्ट हो चुकी है। Most corals are filter feeder, taking the impurities from the sea and leaving behind clear healthier water. बहुत सारे corals ऐसे होते हैं जो कि फिल्टर फीडर होते हैं, यानी जो इम्प्योरिटी है जो वाटर के अंदर उसको वो इंटेक करते हैं, ठीक है, और जो वाटर है उसको क्लियर करते हैं, हेल्दियर करते हैं। Without them the sea would be murky place with sediment and particle clouding the environment. अगर यहाँ पे Coral रीफ नहीं हुआ, ये coral एनिमल नहीं हुए, तो इसके बिना जो पूरा का पूरा ओशिन वाला एनवायरनमेंट है वो बहुत ज़्यादा डर्टी हो जाएगा, सेडिमेंट वाला हो जाएगा, पार्टिकल क्लाउडिंग हो जाएगी एनवायरनमेंट में, ठीक है, यानी वाटर जो है वो क्लीन नहीं रहेगा।
Absorption of carbon dioxide, coral reef जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड को भी क्या करती है, अब्जॉर्ब करती है। Coral sorry coral reefs are living organism, ये लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं and they play a crucial role in our environment by recycling carbon dioxide from the atmosphere. ठीक है, this happens when the algae that live on the coral absorb the carbon dioxide from the air and use it for photosynthesis. हमें पता है भाई Coral Reefs जो है वो जूजेंथली जो एल्गी है उसके साथ में Symbiosis रिलेशन के साथ में रहता है और एल्गी जो है वो फोटोसिंथेसिस का काम करती है। जो Coral रीफ है इस सी ओ टू को इसी तरह से अब्जॉर्ब करता है कि फोटोसिंथेसिस के लिए क्या चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए। ठीक है, तो वो कार्बन डाइऑक्साइड लेगा वहाँ से और जो भी प्रोडक्ट बनेगा वो एल्गी जो है वो Coral पॉलिप्स को देगा और Coral पॉलिप्स उससे प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट जो भी है और कैल्शियम कार्बोनेट का Formation करेगा। इस तरह से अब्जॉर्प्शन होता है कार्बन डाइऑक्साइड का। So the coral polyps then feed upon the algae and deposit the carbon in the form of limestone which build up the rocky structure of the reef. अब ये जो Coral पॉलिप्स है ये एल्गी के ऊपर फीड करते हैं और कार्बन को डिपॉजिट करते हैं एज ए लाइमस्टोन, यानी लाइमस्टोन को बनाने के लिए ये जो कार्बन है उसको ये यूज़ करते हैं। और ये जो लाइमस्टोन बना है इससे क्या बन जाएगा बाद में, rocky structure of the reef बन जाएगा, यानी चट्टानी टाइप में, पत्थर टाइप में जो है वो एक रीफ बन जाएगा, रीफ टाइप स्ट्रक्चर बन जाएगी। Just like trees, coral reefs help to slow climate change. जैसे ट्रीज बहुत ज़्यादा इसमें हेल्प करते हैं क्लाइमेट चेंज में, इसी तरह से Coral Reefs जो है वो भी क्लाइमेट चेंज में बहुत स्लोली हेल्प करती है। It supports healthy fishing industries. हमने देखा भाई बहुत सारे फिशेज को जो है वो क्या प्रोवाइड करा रही है, अ, बहुत फेवरेबल कंडीशन और हैबिटेट प्रोवाइड करा रही है, तो ये क्या करती है, फिशिंग इंडस्ट्री को भी सपोर्ट करती है। Many parts of the world rely on fish as on their primary sources of food, therefore a healthy fishing industry is essential. बहुत सारी फिशेज के लिए क्या करती है, प्राइमरी फूड सोर्सेज प्रोवाइड कराती है। Coral reefs provide a safe haven for fish to reproduce and for the young offspring to grow. एक फेवरेबल एनवायरनमेंट प्रोवाइड कराती है फिशेज के लिए रिप्रोडक्शन के लिए, और जो ऑफस्प्रिंग, जो ऑफस्प्रिंग है उनको ग्रो करने के लिए एक फेवरेबल एनवायरनमेंट प्रोवाइड कराती है। If the reef was no longer there, Then the young fish would struggle to survive. अगर coral रीफ, coral रीफ जो है वो नहीं रहेगा तो क्या होगा, जो यंग फिश है वो ज़्यादा टाइम तक सर्वाइव नहीं कर पाएँगी, ठीक है। इसके अलावा Coral रीफ जो है वो जनरेट करती है billion of dollar for Australia. जैसे कि अभी हमने पढ़ा था कि भाई यहाँ पे क्या है, द ग्रेट बैरियर रीफ है। The thriving tourist industry amongst other things generate around six billion dollar for the Australian economy each year. इसको एक्सप्लेन करने का ज़रूरत नहीं है भाई, इतना सिक्स बिलियन डॉलर जो है वो ऑस्ट्रेलियन इकोनॉमी के लिए हर साल कहाँ से जनरेट होता है, Coral रीफ से जनरेट होता है by tourism. With hundreds of thousands of people relying on the reef for their income, the effect of it disappearing would be devastating. अ, बहुत सारे जो पीपल है, बहुत सारे लोग जो हैं वो अपनी इनकम के लिए इसके ऊपर डिपेंड करते हैं, ठीक है। अगर टूरिज्म हो रहा है तो श्योरली एक टूरिस्ट भी होगा, टूरिस्ट गाइडर भी होगा, ठीक है, उसको गाइड करने के लिए, या फिर बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि वहाँ पे उसके थ्रू इनकम जनरेट करते हैं। तो अगर ये नहीं होगा तो क्या होगा, बहुत सारे लोगों के लिए ये डिवास्टिंग, डिवास्टेटिंग होगा, यानी कि ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक रहेगा, एक तरह से उनका इनकम सोर्स जो है वो चला जाएगा। मेडिकल रिसर्च में भी बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। Over the year scientist have used the study of coral reef to develop new medicine to treat asthma, arthritis, heart disease and cancer amongst other. बहुत सारी मेडिसिन को तैयार करने के लिए, डेवलप करने के लिए, जैसे कि अस्थमा हो गया, आर्थराइटिस हो गया, हार्ट डिजीज़ हो गया, कैंसर हो गया, इसी तरह की बहुत सारी और भी डिजीज़ होगी, उनके लिए मेडिसिन तैयार करने के लिए Coral Reefs पे कई साइंटिस्ट जो वो स्टडी कर रहे हैं। This has been achieved by isolating chemical compound found within the reef. क्या करते हैं ये, रीफ के अंदर जो केमिकल कंपाउंड है उनको आइसोलेट करते हैं एंड यूटिलाइज करते हैं बहुत सारे डिजीज़ को ट्रीट करने के लिए, ठीक है। Scientist are also studying creature like clam to examine the ageing process as well as other creature to investigate their antiviral and antibacterial properties. बहुत सारी जो यहाँ पे एनिमल्स रहते हैं, ठीक है, उनको साइंटिस्ट इन्वेस्टिगेट करते हैं एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ की स्टडी करने के लिए, साथ ही साथ जो एजिंग का प्रोसेस हो रहा है उसको एग्जामिन करने के लिए, ठीक है, उसका इन्वेस्टिगेट करने के लिए ये कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी एनिमल्स या रीफ्स के अंदर जो भी एनिमल्स पाए जाते हैं उनको इन सब के लिए, अ, स्टडी करने के लिए यूज़ में लिया जाता है, ठीक है। तो अगर कुछ पॉइंट रह गया तो आप यहाँ पे इस नोट्स में देख सकते हैं, ठीक है।
एक ये केरलम प्रॉब्लम के नाम से एक स्टोन टाइप में पाया जाता है, एक प्रीसियस स्टोन है इंडिया में और चाइना में, जिसको ऑस्पिशियस ट्रीट किया जाता है, बहुत ही शुभ माना जाता है इसको, ठीक है। ये यहाँ पे मिलता है। The red coral and organ pipe coral are used in some indigenous, indigenous system of medicine in South India. ये एक रेड coral और ऑर्गन पाइप coral जो है इसको, अ, जो साउथ इंडिया के अंदर मेडिसिन है इंडिजीनस सिस्टम का, उसमें यूज़ किया जाता है। चंक्स ऑफ coral skeleton, यानी coral का जो कंकाल है उसके छोटे-छोटे पार्ट्स को, अ, बिलोंगिंग टू स्पीसीज पोराइट्स, ये हम पोराइट के स्केलेटन की बात कर रहे हैं। इसके स्केलेटन के जो पार्ट है उसको बिल्डिंग मटेरियल में यूज़ किया जाता है, बिल्डिंग मटेरियल को बनाने में यूज़ किया जाता है। Coral skeleton serve as raw material for the preparation of lime. Lime के प्रिपरेशन के लिए जो coral स्केलेटन है वो रॉ मटेरियल, मटेरियल प्रोवाइड कराता है। इसके साथ ही साथ मोर्टर और सीमेंट के लिए भी एक रॉ मटेरियल प्रोवाइड कराता है। Because of their calcium carbonate and magnesium carbonate content, क्योंकि coral का जो स्केलेटन होता है वो किससे मिलके बना होता है, कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम कार्बोनेट कंटेंट जो है वो उसमें पाया जाता है, इस वजह से। ओके, तो ये कुछ इसके क्या थे बेनिफिट थे, कुछ इंपॉर्टेंस थी इसकी कि coral reef क्यों इम्पोर्टेंट है, कहाँ कहाँ पे इम्पोर्टेंट है, ठीक है। Coral skeleton are also helpful in making ridges that may act as natural barrier against sea erosion and cyclonic storms. Coral skeleton जो है वो हेल्प करता है भाई एक रिज बनाने में, जो कि एक नेचुरल बैरियर की तरह काम करता है सी इरोजन और साइक्लोनिक स्टॉर्म्स को रोकने के लिए। Okay, coral reef serve as good nursery ground for commercially important fishes, यानी जो कॉमर्शियली इंपॉर्टेंट फिशेज होती है हमारे लिए उनको नर्सरी प्रोवाइड कराता है, यानी कि उनको फेवरेबल एनवायरनमेंट प्रोवाइड कराएगा, उनको फूड प्रोवाइड कराएगा, और तो उन फिशेज के लिए, अ, ग्रोथ बढ़िया होगा और वो इकोनॉमिकली मैन के लिए यूजफुल होंगी, ठीक है। Reef fish variety are more colourful than others. जो रीफ फिश की वैरायटी है वो बहुत ज़्यादा कलरफुल होती है बाकी फिशेज के कंपैरिजन में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो गाइस तो please like share and subscribe कर देना। I hope topic आपको समझ में आया होगा। और इससे पहले हम coral के टाइप और उसके types and symbiosis relationship with zooxanthellae और इसकी कुछ Theories दी गई है Formation के ऊपर, वो लास्ट वीडियो में हमने कवर कर लिया था। I hope सबने वो देख लिया होगा, नहीं देखा हो तो वो भी जाके देख सकते हो। और जूलॉजी का, Applied zoology का जो प्लेलिस्ट है इस वीडियो को मैं वहाँ पे ऐड कर दूँगी। Applied zoology से रिलेटेड जितने भी वीडियोस हैं वो सारे टॉपिक वहाँ पे उस प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे। So thank you so much guys.